तो नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है फिर से एक नए और एक फ्रेस वीडियो में तो दोस्तों आज आपन देखेंगे अपने महिंद्रा का पॉर्फर्फर्वरेंस और यहां पे देख सकते हैं कुवोटा का हर्वेस्टर चल रहा है और दोस्तों उसी जगा से अपना महिंद्रा जाएगा जो पिछले वीडियो में कुवोटा जहां फसा था दोस्तों वो वाला वीडियो आप नहीं देखे हैं तो डेस्किप्सन पे लिंगे आप जा के देख सकते हैं और यहां पर देख सकते हैं एक टेंग लोड हो चुक है अपने ट्रेक्टर पर और अभी दूसरा टेंग फूल हो चुक है आप देख सकते हैं जो हार्वेस्टर वो आ रहा है और लोडिंग देने के बाद मैं आपको इसका प्वार्फर्मेंस दिखाता हूं कि आखिर यह ट्रेक्टर वहां पर फसता है या नहीं और दोस्तों कोटा का फसने का कारण और भी एक हो सकता है क्योंकि उसका टायर भी थोड़ा कम था तो वह ज्यादा स्लीब ले रहा था और अपना ट्रेक्टर उस जगा से निकलता है या नहीं दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरह जो है धान वह अनलोड कुर रहा है और फूरा ऑटोमेटिक सिस्टेम है दोस्तों आप देख सकते हैं तो दोस्तों अपना मैंद्रा जो है उसी रस्ते से आ रहा है आप देख सकते हैं पूरा फूल रेज से और देख सकते हैं काफी गिला जमीन है दोस्तों ये तो दोस्तों ये है वहला जगा जहांपर पूटा चार बार फजाधा चार बार के बार निकला है और देख सकते हैंपना माहिंद्रा भी थोड़ा जब चुका है और दोस्तों याँ पे सीधी एक टर्निन आ सिलिए यहां भी ट्रेक्टर फज रहे हैं एक में अपना माहिंद्रा भी नहीं निकला है देखते हैं दूसरी प्रयास में निकलता है यह नहीं तो दोस्तो निकल चुका है अपना ट्रेक्टर तो दोस्तो अभी चल रहे हैं ट्रेक्टर को 낮 लोडिंग ने जहाँ पर मतलब किसान का जिस किसान का यह धान है उसका जो खलियान रहता है वह वहां पर गिराएंगे बने लगाने सकता है Larum अब देख सकते हैं काफी ख़दरनाग रस्ता ही है तो दोस्तों अभी पहुंच चुके हैं उसके खलियान पर पिसानगे और यहां पर देख सकते हैं अपना गाड़ी अन्लोड करना भी चालू कर चुका है और दोस्तों ऐसे ही इनफर्मेटीव वीडियो हम लाते रहेंगे चैनल पर तो चैनल पर बने रहिए ऐसे ही ट्रेक्टर से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए तो दोस्तों चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके पास वहले बैल आकॉन को आप पे सेट कर जी क्यूंक